पाकिस्तान के रेल मंत्री शेख रसीद अपने काम के लिए कम और कारणामों के लिए जादा जाने जाते हैं शायद ही ऐसा कोई दिन होता होगा जब उनकी चर्चा पाकिस्तानी मीडिया में ना होती हूँ उनके उल्टे सीधे बयान तो पाकिस्तान से लेकर भारत हर जगह सुर्ख्या बेटोरते हैं शेख रसीद अब एक टिक टोक स्टार के साथ वाइरल हुई बाचीट में फस गए हैं पाकिस्तान के एक अखबार के मुताबिक गुरुवार को पाकिस्तान की सोशल मीडिया स्टार हरीम शहा ने टिक टोक पर एक वीडियो शेयर किया यहां वो रेल मंत्री शेख रसीद के साथ बाचीट करती नजर आ रही थी बाचीट के दुरान उन्होंने आरोप लगाया कि रशीद उन्हें न्यूट तस्वीरे बेशते थे पहले आप भी देखिए उनके दुआरा शेयर की गई वीडियो अच्छे मेरी बात सुने मैंने आज तक आपका कोई रास पाशनी की आप मुझे बात क्योंने करते हैं अच्छे मेरी बात सुने मैंने आज तक आपका कोई रास पाशनी की आप मुझे बात क्योंने करते हैं अच्छे मेरी बात सुने मैंने आज तक आपका कोई रास पाशनी की आप मुझे बात क्योंने करते हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि रशीद के साथ उनकी वीडियो कोल पर बातचीत हो रही है हरीम शहा कहती है कि उसने कभी भी मंतरी के राज नहीं खोले फिर वो क्यों उनसे बातचीत नहीं करते जवाब में रशीद कहते हैं तुम्हारी जो मर्जी वो करो इसके बाद हरीम ने कहा क्या आप उन न्यूट तस्वीरों को भूल गए हैं जो आप मुझे भेजते थे थोड़ी देर के बाद हरीम शहा ने इस वीडियो को डिलेट कर दिया बाद में उसने कहा कि उनका किसी को नीचा दिखाने का कोई इरादा नहीं था लेकिन तब तक ये वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया ट्वीटर पर ये टोप ट्रेंड में पहुँच गया है ये कोई पहला मौका नहीं है जब रेल मंतरी शेख रसीद और हरीम शहा सुर्ख्यों में नहीं आए हो इस से पहले इस साल इन दोनों की एक सेलफी भी वाइरल हो थी असलाम जब गाइस मेरे पास इतना कोई फुजल वक्त नहीं है कोई फुजल काम नहीं या आप लोगों की काम है किसी की प्यूज़त अचाएथ ना अल्लाद बारप को तरह मुझे ऐसे कामों से बिचाएथ प्रीज मेरे पीसे जो हातों के पढ़िए में आपको से रिक्वेस्ट करके मेरे पीसे चोड़ एं और बोत सारे काम है और बोत सारे लोग है उनके पीसे पढ़ें और मेरा नाम दे के ना साल आएएग J.B.D. Banquets लाए हैं इंक्रिडिबल मारिज पालेस राजगराना और फानेस बांकेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-क्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंडिशन, लुष ग्रीन लॉन्स, शेट-व्री आर्ट लाइटन अपर्फेक्ट वेन्यू पर वेडिंग, लॉंचिंग राजगराना और जोती गार्डन और J.B.D. Banquets Enterprise